Welcome to RSक्लास, मैं kaushal_singh। आज है 10 October 2020, 10 है ये 10 अक्टूबर, 10 October 2020 और 10 October 2020 के जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन हैं वो आज इस वीडियो में हम देखेंगे। और जो भी भाई बहन वीडियो पहली बार देख रहे हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो लाइक कीजिएगा। देखिए आप डेली नहीं देखते हो इसीलिए मैं डेली नहीं डालता हूँ, तो दो तीन बाद, दो तीन दिन बाद डालता हूँ, तो दो तीन दिन बाद देख लिया करो, आप ही के लिए फ़ायदा है। तो ये वीडियो ज़रूर देखा करो आप और वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप मुझे, अगर डेली देखो तो मैं डेली एक वीडियो आपके लिए डाल दिया करूँगा, उससे आप ही को फ़ायदा होगा। चलिए देखते हैं आज के कौन से कौन से क्वेश्चन आए। चलें तो ये आता है आपका पहला क्वेश्चन आज का, कौन सा देश अंतरिक्ष में पहला स्टेरॉइड माइनिंग रोबोट भेजेगा? तो ये कौन सा देश भेजेगा स्टेरॉइड माइनिंग रोबोट? ये भेजेगा आपका चीन। चीन ये भेजेगा स्टेरॉइड माइनिंग रोबोट, चीन भेजेगा। इसमें ऑप्शन आ जाता है बी। चीन देश अंतरिक्ष में पहला स्टेरॉइड माइनिंग रोबोट भेजेगा। इस माइनिंग रोबोट को एक चीनी लॉन्च मार्च सीरीज के रॉकेट द्वारा अंतरिक्ष में लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा कंपनी का एक अन्य मिशन है यंग वोंग वन। क्या है? Young Wong one lock up one है, जिसका नाम है लिटिल हबल, और इसे 2021 में, 2021 के अंत में या 2022, 2022 के प्रारंभ में लॉन्च किया जाएगा। वर्तमान में चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आगे का प्रश्न आता है आपका, साल 2020 का फिजिक्स नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया आपको रोजर पेनरोज, रोइनहार्ड गेजनल, यानी उपयुक्त दोनों को, ए और बी दोनों को ये पुरस्कार दिया गया। ऑप्शन सी आता है आपका इसमें। साल 2020 का फिजिक्स नोबेल पुरस्कार रोजर पेनरोज तथा रोइनहार्ड को गेजनल दोनों को दिया गया। रोजर पेनरोज को यह पुरस्कार ब्लैक होल की उत्पत्ति सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत का एक मजबूत पूर्वानुमान खोज के लिए, जबकि रोजनहार्ड गेंजल को हमारी गैलेक्सी के केंद्र में सुपरमैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्टिव की खोज के लिए दिया गया।
अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा भाइयों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। ये आ जाता है आपका अगला प्रश्न, निम्न में से कहाँ युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान का शुभारंभ किया गया? तो ये अभियान का शुभारंभ किया गया आपका दिल्ली में। ऑप्शन डी आता है आपका, ये दिल्ली में किया गया। दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी ने दिल्ली में युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान का शुभारंभ किया गया है। दिल्ली सरकार द्वारा धूल हटाने के लिए एक विशेष एंटी दस्ता अभियान चलाया जा रहा है। वर्तमान में दिल्ली के उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है ये, ये आ जाता है आपका ए ए आई भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का पहला 100% सौर ऊर्जा से चलने वाला हवाई अड्डा कौन सा है? तो ये हवाई अड्डा जो सौर ऊर्जा से चलने वाला है, यानी बिल्कुल भी लाइट नहीं होगी, 100% हवाई अड्डा सौर ऊर्जा से चलने वाला है ये। ये है आपका पांडुचेरी में। ऑप्शन ए पांडुचेरी हवाई अड्डा है ये। ए ए आई भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का पहला 100% सौर ऊर्जा से चलने वाला पहला हवाई अड्डा पांडिचेरी हवाई अड्डा है। पचास सॉरी पाँच सौ किलोवाट पावर हाउस, कितना? 500 किलोवाट पावर हाउस भूमि पर स्थापित सौर ऊर्जा संयंत्र को 2 अक्टूबर 2020 को चालू किया गया था। इस संयंत्र की कुल लागत है 2.8 करोड़ रुपए, टू पॉइंट दो पॉइंट आठ करोड़ रुपए। वर्तमान में पांडिचेरी के मुख्यमंत्री वी नारायणसामी, उपराज्यपाल किरण बेदी हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा साथियों, वीडियो लाइक कीजिएगा ताकि हमारे अंदर बनाने की जो क्षमता है वो आ जाए। एनर्जी होती है दरअसल ये, लाइक कीजिएगा तो एनर्जी होती है ये। तो ये अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किसे जी I tag मिला है? तो ये जी I tag जो मिला है ये मिला है डले खुरसीना को। डले खुरसीना को ये टैग मिला है। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, डले खुरसीना को ये टैग मिला है। सिक्किम की लाल चेरी मिर्च जिसे स्थानीय रूप से डले खुरसीना के नाम से जाना जाता है। डले खुरसीना क्या कहते हैं? सिक्किम की लाल चेली चेरी मिर्च जिसे रू डले खुरसीना के नाम से जाना जाता है। इस जी I tag प्राप्त हुआ है। क्या प्राप्त हुआ है इसे? जी I tag, यानी जी I tag जो प्राप्त हुआ है वो इसे प्राप्त हुआ है। दुनिया की सबसे तीखी मिर्च है, एक माना दुनिया की सबसे तीखी मिर्च इसे माना जाता है। वर्तमान में सिक्किम के मुख्यमंत्री पी एस गोले हैं, राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला प्रश्न आता है आपका ये, भारत में प्रत्येक वर्ष वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका प्रति वर्ष मनाया जाता है ये आपका, एक मिनट, ये मनाया जाता है आपका 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर। ऑप्शन डी आता है आपका इसमें, 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक मनाया जाता है। भारत में प्रत्येक वर्ष वन्य जीव सप्ताह 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर के बीच मनाया जाता है। 2020 में छियासठवां वन्य जीव सप्ताह मनाया गया। कौन सा? छियासठवां मनाया गया 2020 में। इस वर्ष इस दिवस की मुख्य थीम है एक्सप्लोरिंग ह्यूमन एनिमल रिलेशनशिप। क्या थी? एक्सप्लोरिंग ह्यूमन एनिमल रिलेशनशिप। वर्तमान में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यह आ जाता है आपका अगला प्रश्न, वर्ष 2020 को वर्ल्ड हैबिटेट दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 5 अक्टूबर को। ऑप्शन डी आता है आपका इसमें, 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल वर्ल्ड हैबिटेट दिवस अक्टूबर महीने के प्रथम सोमवार को मनाया जाता है। 2020 में यह दिवस 5 अक्टूबर को मनाया गया। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बारहवां ब्रिक्स सम्मेलन कब आयोजित किया गया? तो ये बारहवां जो ब्रिक्स सम्मेलन है ये किया गया 17 नवंबर 2020 को। ऑप्शन सी आता है आपका इसमें, 17 नवंबर 2020 को ये आयोजित किया गया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बारहवां ब्रिक्स सम्मेलन 17 नवंबर 2020 को आयोजित किया गया। यह शिखर सम्मेलन रूस की अध्यक्षता में किया गया। ब्रिक्स के 5 सदस्य ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। सुनिएगा, ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यह आता है आपका अगला प्रश्न, आईसीसीसी ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया है? तो ये किया है रतन टाटा को। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, रतन टाटा को ये प्रदान किया है। Indo American chamber of commerce ICCC ने बिजनेस आइकन रतन टाटा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका स्क्रीन पर ये, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक के संचालन के लिए निदेशक समिति के नियुक्त की मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी है आपके लक्ष धन लक्ष्मी बैंक। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, धन लक्ष्मी बैंक को ये मंजूरी दी है। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने धन लक्ष्मी बैंक के संचालन के लिए निदेशक समिति को नियुक्ति की मंजूरी दे दी है। बैंक को चलाने के लिए जी सुब्रमण्य अय्यर को अध्यक्षता में निदेशालय को 3 सदस्यीय अंतरिम समिति को मंजूरी दी गई।
अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये प्रतिवर्ष जो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस है ये मनाया जाता है आपका 2 अक्टूबर को। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। 2 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल महात्मा गांधी की जयंती मनाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 15 जून 2007, 15 जून 2007 को एक प्रस्ताव में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिन की घोषणा की थी। इस दिवस का उद्देश्य शिक्षा और जन जागरूकता के माध्यम से अहिंसा के संदेश को फैलाना है। देखिए वीडियो अगर मैं स्लो बोल रहा हूं तो उसे आप 1.25 पे जाके कर लीजिएगा, स्पीड में जाके। आगे का प्रश्न है आपका, ये है आपका, उस परमाणु सूक्ष्म हाइपरसोनिक मिसाइल का नाम क्या है जिसे हाल ही में ओडिशा परीक्षण रेंज से परीक्षण में डाला गया? तो ये डाला गया था आपका शौर्य को। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, शौर्य को डाला गया। भारत ने अपनी स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु सक्षम हाइपरसोनिक मिसाइल शौर्य को सफलतापूर्वक परीक्षण किया। लगभग एक हजार, लगभग एक हजार किलोमीटर की मारक क्षमता वाली सतह से सतह पर मार करने वाली सामरिक मिसाइल का ओडिशा में सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। शौर्य भारत की 15 मिसाइल का भूमि परीक्षण संस्करण है और यह 200 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर, 200 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर तक के पोलैंड को ले जाने में सक्षम है। आगे का प्रश्न है आपका, ये आ जाता है अगला प्रश्न आपका, ये आ जाता है आपका अगला प्रश्न, कुमार खारा को किस सार्वजनिक क्षेत्र में बैंक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इन्हें नियुक्त किया गया है भारतीय स्टेट बैंक। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, भारतीय स्टेट बैंक। केंद्र सरकार ने 7 अक्टूबर से 3 साल के लिए निदेशन कुमार खां को भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। वित्त मंत्रालय द्वारा जारी एक अधिसूचना के अनुसार खारा एसबीआई के अध्यक्ष रजनीश कुमार की जगह लेंगे, जिनका 3 साल तक कार्यकाल 7 अक्टूबर समाप्त हो जाएगा। सॉरी, 7 अक्टूबर को समाप्त हो जाएगा 3 साल के कार्यकाल के बाद। खारा अगस्त 2016 में एसबीआई के प्रबंध निदेशक के रूप में सेवारत थे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, यह आ जाता है आपका, चेन्नई में कमीशन किए गए सातवें भारतीय तटरक्षक तटीय गश्ती पोत का नाम क्या है? तो ये है आपके विग्रह। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, विग्रह नाम है इसका। भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी के सातवें अपतटीय गश्ती पोत विग्रह को औपचारिक रूप से चेन्नई को कट्टुपल्ली बंदरगाह पर कमीशन द्वारा किया गया। यह पोत लॉरेंस एंड ट्रुबो द्वारा बनाया गया। यह रक्षा मंत्रालय द्वारा 2015 में कंपनी को अनुबंधित सात अपतटीय गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में अंतिम पोत है। यह पहली बार है जब एक निजी क्षेत्र के शिप यार्ड ने आ, आप आरओपी सॉरी ओपीवी वर्ग के जहाज़ों के डिजाइन और निर्माण का कार्य किया है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, भारत में वन्य जीव सप्ताह किस महीने में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका अक्टूबर में। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, अक्टूबर में मनाया जाता है। देखिए जल्दी में बोलने में गड़बड़ हो जाती है, जैसे अभी हो गई, इसीलिए मैं आराम से बोल रहा हूँ। अगर आपको जल्दी में देखना है ये वीडियो तो 1.25 स्पीड करके देख लीजिएगा। देखिए ये है आपका अक्टूबर में वन्य जीव सप्ताह भारत में 1 से 8 अक्टूबर, 1 से 8 अक्टूबर के बीच मनाया जाता है ताकि वन्य जीव को बढ़ावा दिया जा, जा सके। उन्नीस सौ बावन में, कब? उन्नीस सौ बावन में वन्य जीव सप्ताह की परिकल्पना की गई ताकि जागरूकता पैदा की जा सके। आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और जो भी भाई बहन वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।